नमस्कार, मैं गिरीश आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं आपको rain gun के बारे में बताने वाला हूं और आज विशेष क्या है कि rain gun लपेटा पाइप पे कैसे चलती है या लपेटा पाइप किस तरीके का चाहिए, कौन सा लपेटा पाइप rain gun के ऊपर अच्छे से काम करता है, कौन सा नहीं करेगा, ये सारे चीज़ों के ऊपर मैं आज आपसे बात करने वाला हूँ। और यह वीडियो आप आखिरी तक क्यों देखिए, क्योंकि मतलब ज़्यादा तो किसानों का कैसे रहता है कि उनके खेत में एक पॉइंट कहीं पे उन्होंने निकाल के रखा रहता है कि अंडरग्राउंड पाइपलाइन है तो भी उधर एक चेम्बर बना के कनेक्शन निकाल के रखा है, या बाहर से भी पाइपलाइन आई तो एक जगह पे उन्होंने कनेक्शन निकाल के रखा है। और जब rain gun का आपको इस्तेमाल करना है तो सबसे बड़ी जो दिक्कत आती है, क्योंकि दिक्कत नहीं बोला जाएगा क्योंकि rain gun एक स्प्रिंकलर इरीगेशन का प्रकार है, तो उसको उठा पटक आप कर सकते हो। एक जगह पे आप उसका इस्तेमाल करेंगे, सिंचाई हो जाएगी, तो दूसरी जगह उसको आप उठा के इस्तेमाल कर सकते हो। तो वैसे यूज़ करने के लिए यह बहुत ज़रूरी रहता है कि आप यह rain gun को अगर लपेटा पाइप पे इस्तेमाल करेंगे तो यह लपेटा पाइप 120 फीट के लंबाई में आता है और मान लीजिए कि यहाँ पे एक कनेक्शन निकाला है और आप ही अनुमान लगवाइए कि इस दिशा में 120 फीट, फिर इस दिशा में 120 फीट, मतलब चार दिशा रहती है, उसको अगर बीच बीच में भी बोले तो 8 दिशा हो जाती है। और 8 दिशा या 4 दिशा में अगर 120-20 फीट के आप rain gun बढ़ा के उसको इस्तेमाल कर पाएंगे तो आपको काम करना आसानी हो जाएगी। तो आज की वीडियो चालू करने के पहले हर वीडियो की तरह इस वीडियो में भी मैं आपको एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि कुछ सवाल मैं आपको पूछता हूँ, उसका जवाब आप कमेंट में बताइए। यह हमारे लिए क्यों ज़रूरी रहता है, ना कि हमारे लिए, आपके लिए भी, क्योंकि इसी के ऊपर अगला कंटेंट कौन सा बनाना ये हमको तय होता है। तो आज का सवाल है कि भाई आपके तरफ अभी बारिश चालू है या बंद हो गई है? अगर बंद हो गई है तो बारिश कैसे हुई, अच्छी हुई या कम हुई? आप सिर्फ उतना कमेंट में बताइए, क्योंकि हमारे यहाँ तो ऐसी हालत है कि अभी बारिश चली गई है, खेतों में उनका जो फसल है वो खड़ी है और किसानों को अभी बहुत अर्जेंट में पानी सिंचाई करना है। तो बहुत सारे किसान भाई इस rain gun के लिए अभी अर्जेंट में चाहिए ऐसी रिक्वायरमेंट दे रहे हैं। और अभी मैं जब ये वीडियो शूट कर रहा था तो कुछ किसान भाई अचानक से आ गए हैं, तो मैं चाहूँगा कि उनके साथ भी मैं मुलाकात करता हूँ। आइए सर, मुझे नहीं मालूम था कि ये किसान भाई आने वाले हैं। आइए आइए सर, कहाँ से आए आप?
धुलिया आर्वी तालुका जिल्हा धुळे।
आरवी से, धुरिया से आए। तो क्यों आए सर यहाँ पे?
रेनगन।
rain gun देखने आए। तो आपके तरफ भी वही दिक्कत हो रही है, पानी अचानक चला गया।
वही दिक्कत, पानी की बरसात चला गया।
तो मैं किसान भाई से भी चर्चा करूंगा इस rain gun के बारे में, लेकिन अगले वीडियो में। लेकिन मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि अगली वीडियो भी आप ज़रूर देखें, क्योंकि ये किसान भाई को मैं रिक्वेस्ट मतलब बोलूंगा कि आपके जो भी सवाल है rain gun के आप पूछो, ये अचानक से आ गए हैं और इनके सवाल मुझे मालूम नहीं है, तो ये मतलब जो भी सवाल पूछेंगे वही सवाल आपके मन में भी आएंगे। तो अगले वीडियो में इनके साथ बात करते हैं। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं गिरीश आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हमेशा की तरह मैं आपको rain gun के बारे में ही बताने वाला हूँ, लेकिन आज के वीडियो का जो विशेष है कि फ्लेक्सिबल पाइप पे, लपेटा पाइप पे rain gun यहाँ पे अभी काम कर रही है, तो मैं उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। ये वीडियो आप आखिरी तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो में और कुछ सवाल ऐसे हैं जो किसानों ने पूछे हैं, उसका भी मैं जवाब देने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए, जो हमेशा की तरह हमारी 5 HP की मोटर है कि वो अनब्रांड है, कोई उसको ब्रांडेड नहीं है। ये क्यों बताता हूँ मैं हर बार कि वो अनब्रांड है, क्योंकि ब्रांड वाली मोटर कभी भी ज़्यादा पानी देती है, ज़्यादा परफॉर्मेंस देती है रेगुलर मोटर से। तो यहाँ पे हमने जानबूझ के अनब्रांड मोटर डाली हुई है, तो वो एक अनब्रांड मोटर है और उसके ऊपर ये लपेटा पाइप जोड़ के ये rain gun लगवाई है। अभी ज़्यादा बड़ा लंबा पाइप हम यहाँ पे नहीं लगवा पाए हैं, क्योंकि अगर लंबा पाइप लगवाया तो यहाँ पे हमारा जो आने जाने वाली गाड़ियाँ है वो उसके ऊपर से हमेशा जाती जाती रहती है और फिर हमारी वीडियो नहीं बन रही थी। तो यहाँ पे ये जो लपेटा पाइप है ये 120 फीट के लंबाई में आता है। और लपेटा पाइप पे आपने rain gun क्यों चलानी चाहिए, क्योंकि कोई सा भी क्षेत्र हो, किसान भाई ज़्यादा से ज़्यादा कैसा करते हैं कि एक पाइपलाइन अंदर से डाल के रखते हैं ज़मीन के अंदर से, और उसको जगह जगह पे कनेक्शन निकाल के रखते हैं। और जैसे कि आपको मालूम है कि ये rain gun 160 170 फीट के गोलाकार में पानी देती है। तो मान लीजिए आपका 4 एकड़ क्षेत्र है और एक बार 1 एकड़ हो जाता है इस rain gun से, और फिर आपको दूसरा 1 एकड़ कवर करना है। यह स्प्रिंकलर इरीगेशन की खूबी है कि स्प्रिंकलर इरीगेशन एक ही नोजल आप ज़्यादा जगह यूज़ कर सकते हैं, और उसमें भी ये बड़ा rain gun है तो आप फटाफट इसका डिस्चार्ज ज़्यादा है तो ज़्यादा एरिया कवर कर पाते हो। तो मान लीजिए कि ये 4 एकड़ का क्षेत्र है, यहाँ पे आपने rain gun लगवाई, यहाँ पे आपका काम हो गया, अभी सिंचाई हो गई, और अभी यहाँ से आपको दूसरी जगह लेके जाना है। तो ये 120 फीट का पाइप होने से क्या होता है कि ये आपका पिलर है जो ज़मीन के अंदर से पाइप गया है, मान लो ये आपका पिलर है, और यहाँ से 120 फीट उधर, 120 फीट इधर, 120 फीट इधर, फिर 120 फीट इधर, ऐसे पूरे गोलाकार में जब आप इसको घुमाएंगे लपेटा पाइप को, तो बहुत ज़्यादा एरिया कवर हो जाता है। कुछ यूट्यूबर भाइयों ने एक दूसरे प्रकार के लपेटा पाइप पे rain gun चला के दिखाई है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा सभी व्यूअर्स को कि आप जाके मतलब वहाँ की जो rain gun है उसका परफॉर्मेंस देखो और यहाँ की जो rain gun है उसका परफॉर्मेंस देखो। देखो rain gun तो वैसे 1-1.5 kg पे काम करना शुरू कर देती है, लेकिन उसका सबसे अच्छा जो परफॉर्मेंस रहता है वो मिलता है आपको 4 kg पे। अभी ये rain gun कितने kg पे चल रही है मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। और परफॉर्मेंस मतलब क्या, ठीक है, पानी कम मारेगी ज़्यादा मारेगी ये आपको आंखों से समझ में आ जाता है, लेकिन यह एक प्रकार का इम्पैक्ट स्प्रिंकलर है। ये जो फ्लैप है ये पानी के प्रेशर के सामने जब आती है तो पीछे हटती है और फिर वापस आके उसके ऊपर टकराती है। तो इसके वजह से हर बार जब वो फ्लैप टकराएगी तो वो rain gun आगे आगे घूमती है। तो ये जो गोल घूमने की प्रक्रिया रहती है ये भी वो फ्लैप के ऊपर डिपेंड रहती है और एक प्रकार है फ्लैप वो पानी के प्रेशर पे ऊपर डिपेंड है। तो अगर आपका मान लीजिए कि कभी ज़्यादा फटका बैठ रहा है, कभी कम फटका बैठ रहा है, कहीं पे ज़्यादा पानी दे देगी, कहीं पे कम पानी दे देगी, और इसके वजह से आपका जो स्प्रिंकलर का कोएफिशिएंट ऑफ इफिशियंसी है ये डाउन आ जाती है। कोएफिशिएंट ऑफ इफिशियंसी मतलब क्या कि हर जगह एक जैसा पानी पड़ने की प्रक्रिया, जो प्रमाण है वो एक जैसा होना चाहिए। अगर वो अलग अलग है तो आपकी कोएफिशिएंट ऑफ इफिशियंसी कम रहेगी, अगर एक जैसा है तो ज़्यादा रहेगी। तो वो परफॉर्मेंस के ऊपर मैं बात कर रहा था। दूसरा कि जितना ज़्यादा प्रेशर रहेगा उतना आपका पानी का बूंद महीन होगा, छोटा होगा, और जितना बूंद छोटा रहेगा उतना वो आपके क्रॉप को आसानी से पानी देगा। आपका पानी सब जगह एक जैसा बिखर के जाएगा और उसके वजह से आपकी कोएफिशिएंट ऑफ इफिशियंसी वापस इंप्रूव हो जाएगी। तो इसके ये परफॉर्मेंस के बारे में बात कर रहा था। कई बार किसान भाई क्या बोलते हैं, ठीक है वो ज़्यादा लंबा पानी नहीं देगी rain gun तो चलेगी, लेकिन ये परफॉर्मेंस भी आपके क्रॉप के लिए ज़रूरी है। ये थोड़ा टेक्निकल है लेकिन आप समझ लीजिए, कई वीडियो में मैंने इसका जिक्र किया है। तो जैसे मैं बोल रहा था कि देखो यहाँ पे ये rain gun मैं आपको दिखाऊंगा और प्रेशर दिखाने वाला हूँ, तो प्रेशर दिखा दीजिए आप कैमरामैन भाई साहब। ये देखो अभी ये 3.5 3.75 kg pressure पे चल रही है। आप जूम करके प्रेशर मीटर पे सेट कीजिए। अब भी ये rain gun तो 1-1.5 kg पे rain gun दिखा देना कि देखो अच्छे से पानी मार रही है, और एक सही तरीके से दिखाना, इसमें फर्क है। वो मतलब कई लोगों ने ऐसे वीडियो बनाई है, 1 HP पे rain gun चलती है, आधा HP पे rain gun चलती है। rain gun 100% चलेगी, हमारी भी चलेगी उनकी भी चलेगी, लेकिन वो उसका जो परफॉर्मेंस है वो भी तो आपको अच्छा मिलना चाहिए। तो ये rain gun के लिए आपके पास 2 HP 3 HP की मोटर होनी चाहिए। 5 HP बड़ी मोटर है तो आप ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हो। 2 HP पे 1 या 2 rain gun चलती है, 3 HP पे 1 या दो rain gun चलती है, 5 पे भी वैसे ही है, 7.5 पे तीसरी rain gun भी चलती है, 10 HP पे चौथी rain gun चलती है। और मैं आपको बात कर रहा था लपेटा पाइप, तो मैंने भैया को रिक्वेस्ट किया है कि अभी आप मोटर बंद करो, मतलब आपको पास से मैं लपेटा पाइप के बारे में समझा पाऊंगा, उसकी फिटिंग के बारे में समझा पाऊंगा। और आप इस तरीके से अगर इस rain gun का इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। आइए, तो देखिए ये rain gun आती है, rain gun स्टैंड आता है, उसको यहाँ पे एक प्रेशर मीटर लगवाने की व्यवस्था दी रहती है। यहाँ पे एक प्रेशर मीटर कॉक भी लगवाना चाहिए, इन्होंने लगवाया नहीं अभी। और ये rain gun का जो स्टैंड है ये ऊपर नीचे भी कर सकते हैं आप। यहाँ का स्क्रू हमारे लोगों ने निकाल के रखा है, इसके ऊपर ये कसा तो ये वापस टाइट भी हो जाती है। और यहाँ पे देखो ये पाइप के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, पूरा फ्लेक्सिबल है देखो, चालू मोटर में मैं आपको दिखा नहीं पा रहा था, लेकिन ये देखो पूरा फ्लेक्सिबल है। इसको आसानी से दो आदमी एक आदमी उठा सकता है और एक जगह से दूसरे जगह पे लेके जा सकता है। इस तरीके की क्लैंप आ जाती है, तो इस तरीके के क्लैंप पे आपके जो होस नेपल है उसके ऊपर ये टाइट हो जाता है और होस नेपल को फिर एक स्टैंडर्ड थ्रेड दिए है, तो आपके तरफ जो कोई मतलब जीआई फिटिंग, लोहे की फिटिंग उपलब्ध है, पीवीसी फिटिंग उपलब्ध है, आप उसके ऊपर इसको चढ़ा पाएंगे। अभी मान लीजिए कि यहाँ पे हमने फुट बॉटम पे आपको दिखाया है, क्यों? क्योंकि यही हमारे पास कैसा है कि किसान जैसे डिमांड करता है कि भाई हमको स्प्रिंकलर के पाइप पे चला के दिखाओ, हमको ये, तो उस हिसाब से यहाँ पे किया है। तो अगर मान लीजिए कि आपके पास ये फुट बॉटम नहीं है, तो यहाँ पे आप सीधा एल्बो लगवा के, ये यहाँ पे एल्बो है, ये देखो ये एल्बो है लोहे का, तो एल्बो लगवा के भी आप सीधा ये जो होसनेपल है उसके ऊपर इसको आप चढ़ा सकते थे। ये दो पाइप को भी आप एक दूसरे से जोड़ सकते हो, आपको कोई दिक्कत आएगी नहीं। दो पाइप तीन पाइप तक किसानों ने उसको जोड़ा है, उस बाजू में भी ऐसे ही उसको कनेक्शन किया है। तो आज के वीडियो में आपको यही बताना था। बाकी अगर आपको ये rain gun के बारे में और खूबियाँ चाहिए तो बहुत सारी वीडियो हमने अपलोड करके रखी है, आप वहाँ पे जाके उसको इन्फॉर्मेशन ले लीजिए। और जैसे कि हर वीडियो में मैं किसान भाइयों को रिक्वेस्ट करता हूँ कि कुछ इनपुट आपके तरफ से आने चाहिए, तो अब भी मुझे आपको एक सवाल पूछना है कि मैं चाहूँगा उसका जवाब आप कमेंट में दीजिए। तो आज का सवाल ऐसा है कि आपके यहाँ अभी जो बारिश है ये कितनी परसेंट हुई, अच्छी हुई या बुरी हुई? इतना भी बताया तो मुझे समझ में आ जाएगा, क्योंकि अभी मतलब हमारे यहाँ तो ऐसा हुआ है कि बारिश अचानक चली गई है और सभी किसानों की जो फसल है वो खड़ी है और अभी उनको बहुत अर्जेंट में पानी सिंचाई करना है। तो आप भी आपके एरिया का उतना ही हालात हमको सिर्फ बताइए कि आपके तरफ बारिश अच्छी हुई या मतलब कम हुई है, तो हमको भी एक आइडिया आ जाएगा कि अगला कंटेंट कैसा बनाना चाहिए। और अगर आपके मन में यह rain gun के बारे में कोई भी सवाल है तो हमारे इंजीनियर सुबह 8 से शाम 6 बजे तक उपलब्ध रहते हैं। उनके नंबर मैंने वीडियो के बीच बीच में दे दिए, आप उनको कॉल कर सकते हो। धन्यवाद।